ऐसे abscess, ऐसे फोड़े और ऐसी गांठें हमें बहुत ही ज़्यादातर पशुओं में देखने को मिलती है और कई दिन तक हम उनका treatment भी करते हैं, लेकिन वहाँ पर हमें बिल्कुल भी आराम दिखाई नहीं देता है। तो ऐसी एक abscess इस भैंस में देखने को हमें मिलती है और जिसको हम फोड़ा बोलते हैं, जिसको हम गांठ बोलते हैं, ये जो हमें इस भैंस में आप जो दिखाई दे रही है, इन गांठों का, इन abscess का आप कैसे treatment करेंगे, उससे पहले आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि पशुपालन से जुड़ी हर समस्या का समाधान हमारे इस चैनल पर हम आपको देते रहते हैं। तो साथियों, ये गांठें अपने आप होती है, जो रसूलियाँ होती है उनसे ये अपने आप पैदा हो जाती है। धीरे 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 इनका आकार बढ़ने लगता है और फिर बड़ी हो जाती है। कई कई बार तो ये पक जाती है, कई कई बार ये टाइट रहती है। यह टाइट हमने कई पशुओं में देखी है कि लगातार छः महीने से गांठ एक जैसी है, एक तरह की ये होती है। और कई गांठें ऐसी होती है जो महज 10 से 15 दिन के अंदर ही अंदर पैदा होती है और 10 से 15 दिन के अंदर ही अंदर वह उनमें पस बन जाता है और मवाद निकलने लगती है, यानी पक जाती है वो, जिनमें हम आसानी से चीरा लगाकर उसमें से जो मटियाले जो पस है, मवाद है, उसको हम आसानी से बाहर कर सकते हैं। और एक उस तरह की होती है जो धीरे धीरे होती है, यह भी गांठ कुछ उस टाइप की गांठ है, उस टाइप का abscess है, उस टाइप का फोड़ा है कि धीरे धीरे इसको महज पंद्रह दिन हुए हैं और पंद्रह दिन के अंदर अंदर यह इतना बड़ा हो गया। और इसमें खास बात यह है कि यह नर्म है, यानी बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, यह एकदम नर्म है। यानी गांठें होती है, मैंने कई तरह की गांठें देखी है, गांठें जो होती है जो बहुत ही हार्ड होती है, अगर हम उनमें नीडल वगैरह को चुभा देते हैं तो वहाँ से ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है। लेकिन यह वाली गांठ कुछ ऐसी है कि इसमें हमें ऐसा लग रहा है लेकिन पानी हो, पानी तो हो सकता है इसके अंदर, लेकिन पानी भी इतना नहीं है क्योंकि इसकी भैंस की भी खाल इतनी बड़ी है। और जब मैं इसको अंदर से थोड़ा हल्का हल्का दबा रहा हूँ तो मुझे ऐसा भी लग रहा है कहीं कई बार कि इसमें ज़्यादा भी पानी नहीं है, इसमें हल्की स्वेलिंग भी है, और स्वेलिंग भी कैसी है, नरम टाइप की स्वेलिंग मुझे इसमें दिखाई दे रही है। तो सर जब ऐसा केस हमें देखने को मिलता है तो उसको आप क्या करें कि अगर जो गठान वाला केस रहता है उसमें तो हमें लगातार तीन दिन तक एंटीबायोटिक वगैरह लगाने रहते हैं, क्योंकि वह गांठ पक सके उसके लिए हम उसको तीन दिन तक एंटीबायोटिक देते हैं। और एक वह रहता है कि पस बन जाता है उसके अंदर, तो पस में हम फिर चीरा लगाकर उस पस को निकाल देते हैं। लेकिन यह उस टाइप की नहीं, यह नर्म है, यानी ये गांठ जो हुई है ये नर्म गांठ है और इसमें मुझे पानी भी प्रतीत हो रहा था पहले। तो फिर मैंने क्या किया कि इसमें जो अठारह नंबर की नीडल आती है उस नीडल को मैंने इसके नीचे वाले हिस्से यानी बॉटम में इसको मैंने क्लिक कर दिया और जैसे मैंने क्लिक किया वहां से फिर क्या हुआ कि बूंद बूंद पानी आने लगा। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि पूरी निडल भर के पानी आ रहा है। तो यहाँ से मैं समझ गया कि इसमें फ्लूइड तो है लेकिन ज़्यादा मात्रा में फ्लूइड नहीं है, मुझे और यहाँ पे निडल लगाने की जरूरत नहीं है। अगर ज़्यादा फ्लूइड होता तो ये पूरा हिलता, इधर उधर इधर उधर होता और पूरा एकदम से नर्म होता, लेकिन ये ज़्यादा भी नर्म नहीं है। हालांकि इसमें नरमाहट तो है लेकिन ज़्यादा भी नर्म नहीं है। तो यहाँ से मुझे लग रहा है कि इसके अंदर ज़्यादा फ्लूइड नहीं है और ज़्यादा भी इसके अंदर पानी नहीं है। ये देखिए मैं इसको दबा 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 कर भी निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, हो सके शायद अगर थोड़ा बहुत कुछ बचा हो अंदर तो वो भी इसकी सहायता से बाहर निकल जाए। तो साथियों जब ऐसे केस में मिलते हैं तो वहाँ पर हम क्या करते हैं कि मान लीजिए ऐसा केस अगर आपको मिल गया कि ऐसी गांठ हुई है पशु को, महीनों से ऐसी गांठ हो रही है और नरम है और वह उसके अंदर फ्लूइड है, पानी है, वो भी कम पानी है, तो आप उसमें निडल डाल के पहले क्लिक करके देख ले, अगर नर्म हो तो ही हमें निडल डालना है। ऐसा नहीं कि पूरी गठन बिल्कुल टाइट है और उसके अंदर हम निडल चुभो देंगे तो वहाँ से ब्लीडिंग स्टार्ट हो सकती है। तो जहाँ पर हमें नर्म केस देखने को मिले या जैसे आप ये ऐसे abscess देख रहे हैं, ऐसा देखने को मिले केस, तो इसमें हम आसानी से जो निडल है उसको लगाकर हम क्लिक करके इसके अंदर से सारा पस यानी जो फ्लूइड है वो निकाल सकते हैं। तो इसको मैंने छोड़ा क्यों है, इसमें चाहता तो मैं चीरा लगा सकता था और इसके अंदर से सारा पानी निकाल सकता, लेकिन क्या है कि केवल पानी से ये ठीक नहीं होगा, इसकी यह पकेगा पूरी तरीके से, इसमें जब पस बन जाएगा और पस बनने के बाद इसमें मैं ग्यारह नंबर के ब्लेड से मैं इसमें चीरा लगाकर सारा पस एकदम से बाहर कर दूंगा। इसके अंदर मैं बेटाडिन वगैरह एंटीबायोटिक का लगातार तीन दिन तक प्रयोग करना है। जब आप पस वगैरह निकाल दे तो इसमें आप लगातार तीन दिन तक एंटीबायोटिक लगाएं, तीन दिन तक आप इसमें एनाल्जेसिक लगाएं, यह इंजेक्शन आपको लगाना है। और इस पर आप आपने अगर इंसिजर ज़्यादा बड़ा बना दिया तो आप इसमें फिर टाँके भी लगाएं और टाँके लगाने के बाद ऊपर से आप इसमें बेटाडिन वगैरह डाल दें ताकि यहाँ से कोई मैगट वगैरह अंदर ना जाए और ये घाव अपने आप ठीक हो जाए और अंदर का सारा पस आप पहले बाहर निकाल देते, आपको बेहतरीन रिजल्ट इस वाले केस में आपको देखने को मिलेगा। तो इसलिए मैंने इस केस को छोड़ा है ताकि अच्छे से पक जाए और फिर बाद में इसका हम ऑपरेशन करते रहें। तो साथियों देखते रहिए हमारी वीडियो को और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।